West Indies ने दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में South africa को 30 रनों से हराकर सीरीज में दो से शून्य की अजेय बढ़त बना ली है। West Indies ने सात विकेट से जीत दर्ज की थी और अब उन्होंने लगातार तीसरी बार अफ्रीकी टीम के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज जीतने का कारनामा कर दिखाया। pakistan को Bangladesh के सामरिक टेस्ट में हार का सामना करना पड़ा। शाहीन अफरीदी की एक हरकत ने टीम में दरार का संकेत दिया। भारत के पूर्व बल्लेबाजी कोच संजय बांगर ने कहा है कि Virat Kohli को लंबे समय तक टीम इंडिया के टेस्ट कप्तान के रूप में बने रहना चाहिए था। Bangladesh के दिग्गज विकेटकीपर बल्लेबाज मुशफिकुर रहीम ने pakistan के खिलाफ मिली पहली टेस्ट जीत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। रहीम ने एक सौ इक्यानवे रनों की शानदार पारी खेली और Bangladesh को पहली पारी में बढ़त दिलाने में मदद मिली। यह Bangladesh की pakistan के खिलाफ टेस्ट क्रिकेट में पहली जीत है। इससे पहले Bangladesh ने pakistan के विरुद्ध तेरह मैच खेले थे, जिनमें से बारह में उसे हार मिली थी। अगले सीजन में राजस्थान रॉयल्स के कप्तान संजू सैमसन Chennai super kings के लिए खेल सकते हैं। चेन्नई ने उन्हें अपनी टीम में शामिल करने की इच्छा जताई है। इंग्लैंड के स्टार गेंदबाज Mark wood मांसपेशियों की चोट के कारण श्रीलंका के खिलाफ टेस्ट सीरीज से बाहर हो गए हैं। वुड की जगह में 20 वर्षीय जोश हल टीम में शामिल होंगे। इंग्लैंड ने श्रीलंका के खिलाफ एक से शून्य की बढ़त बना ली है। रावलपिंडी में खेले गए दो मुकाबलों की टेस्ट सीरीज के पहले मैच में Bangladesh ने pakistan को 10 विकेट से हराकर इतिहास रच दिया। इस जीत के साथ Bangladesh ने सीरीज में एक से शून्य की अजेय बढ़त हासिल कर ली। Bangladesh ने पहली बार टेस्ट क्रिकेट में pakistan को हराया है। Bangladesh ने रावलपिंडी में खेले गए पहले मैच में pakistan को 10 विकेट से हराकर टेस्ट सीरीज में एक से शून्य की अजय बढ़त हासिल कर ली। Bangladesh ने पहली बार लाल गेंद वाले क्रिकेट में pakistan को हराया है। श्रीलंकाई क्रिकेट टीम इंग्लैंड के खिलाफ पहले टेस्ट मैच में पाँच विकेट से हारी। इस मैच में इंग्लैंड के कप्तान Joe root ने राहुल द्रविड़ को पीछे छोड़कर सबसे ज्यादा 50 लगाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। रूट अब शिवनारायण चंद्रपॉल और सचिन तेंदुलकर के पीछे हैं।
भारतीय ओलंपिक पदक विजेता manu bhaker ने कॉस्मोपॉलिटन पत्रिका के साक्षात्कार में बताया है कि उन्होंने जमैका के धावक उसैन बोल्ट और भारतीय क्रिकेट के दिग्गजों सचिन तेंदुलकर, महेंद्र सिंह धोनी और विराट कोहली की प्रशंसा की।